हेलो दोस्तों बात करें एलो वेरा की जिसको हम हिंदी में घृत कुमारी के नाम से जानते हैं क्योंकि इसमें घी की तरह चिकनाई पाई जाती है इसलिए हम इसको हिंदी में घृत कुमारी कहते हैं और सैंटुविक नेम है इसका एलो वेरा यह हमारे हेल्थ के लिए बेहत फ इसको गंबले में पॉर्ट में आप इसको उगा सकते हैं अपने घर में और इसका फ्राइज जूस आप घर में ही मिक्सी जार में बना के इसका सेवन कर सकते हैं इसके देख नहीं प्रने को फायदे हमें देखने को मलते हैं में 95% तक पानी और 5% इसमें इसमें पायदें मंद होता ह। इसमे 60 uh Brazil सब्सक्राइट होती है। हमारी Münаны ठाल होने सब्चता है थी वाल coronavirus उपकीर। करने काम करता है। इसमें vitamin B complex अतिरिक महात्रा में फाय जाता है, glucose को कम करता है, यह हमारी blood sugar को कम करने का काम करता है। इसलिए diabetes के patient के लिए बेहत उपकारी माना जाता है, aloe vera juice का सेवन करना या फिर aloe vera pulse को खाना. बहुत हैं तो जिसे करने के साथ हैं जुस को ज़िए इसके पल्क को। इसके बाद और चुट पॉस्कों सब्सक्राओं सब्सक्राइब करें कि यह जुटे आप सी वॉजी कर सकते हैं पेट में जलन होने की समझे है या फिर डाइजेश्टिर सिस्टम से रिलेटेट कोई भी प्रॉब्लम है उसमें अलोवेरा जूस या फिर अलोवेरा पल्प बेहत पायदे मंद होता है यह हमारे वुंड हीलिंग में भी फायदे मंद होता है यदि आपको घाव है कहीं पे कट स्वाइर्वेड को आपके वाडी के इसी पार्ट में दर्णी समझे है या फिर श्वैलिंग के समझे है इसमें आयुरबेट भी यह कहता है कि इसका सेवन करना बहुत वादे मंद माना जाता है क्योंकि इसमें असीजिट पाया जाता है जो की जो एस्पाइरण टैबलेट ह लेते हैं उसकी तरह ही कारे करता है एस्पाइरिन को लेते हैं जोनों की बात हो चाहे हैट की बात हो पेट बात के बात हो यह वी बॉडी में दर्भ हो इसमें जुस यह बहुत फैयदे माना जाता है और ये ट्राइ गोसराइस को कम करने के लिए बेहत फायदे महता है, इसलिए हमारी हार्ट हेल्थ को प्रिवेंट करता है, बेहत फायदा करता है, अगर हम बात करें, किन लोगों को अलोवेरा का जूस जैबर अलोवेरा पल्क में नहीं खाना चाहिए, यदि आपको लूज का सेवन नहीं करना है, इसमें दूस परणाम देखने को मिल सकता है, आपको अलोवेरा के अलोवेरा के बारे में पता चला रहे हैं, और ऐसी ही इंप्रमेटिव वीडियो देखने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राब करना ना भूलाएं, थैंकि फॉर वाच्छिंग, आप